हेलो दोस्तों, मैं Indresh अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, हमारी जो है video video UP police UP police one दरोगा और SSC GD वन दरोगा दरोगा और SSC GD के जितने लोग तैयारी करते हैं उनके लिए जो हमारी GK GS GK plus GS सबके लिए तो एक ही Gs कुछ अलग तो हो नहीं जाएगा। तो स, तो GK GS की जो सभी लोगों के लिए एक क्लास चलती है हमारी जो है हमेशा जो, ठीक है। इस पर टॉप फिफ्टी क्वेश्चन हम लोग करते हैं। तो आज हम लोग का नौवां प्रैक्टिस सेट है। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। आज का हम लोग का एक सौ एकवां क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ पर अवस्थित है बताइए। प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ पर अवस्थित है इसको बताइए आप लोग, कहाँ पे है? ये हमारा हम्पी में है। कहाँ पे है? हम्पी में। हम्पी कहाँ की राज बताइए, कहाँ पे स्थित हम्पी? तो हमारा कहाँ पड़ता है? कर्नाटक में, ठीक है। कहाँ पे है? कर्नाटक में, ठीक है। कर्नाटक की राजधानी कहाँ है? तो बंगलुरु है, ये भी याद रखेंगे आप लोग, ठीक है। बंगलुरु है। बंगलुरु को क्या है? सिलिकॉन वैली कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सिलिकॉन वैली कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सिलिकॉन वैली कहा जाता है। ये सारी चीज़ें आप लोगों को क्या होनी चाहिए, याद होना चाहिए। हमारा यहीं पे इसरो का क्या है, इसरो, इसरो का हमारा क्या है, हेडक्वार्टर। ये भी चीज़ आप लोगों को क्या होनी चाहिए, याद होनी चाहिए। आज हम लोग, ठीक है, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन मात्र करेंगे, ठीक है। Twenty five question, twenty five question हम लोग कल कर लेंगे, ठीक है, और डिटेल के साथ करेंगे आज जो, ठीक है। चलिए, इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ पे, तो ये भी हमारा कहाँ, बंगलुरु में। इसके यस सोमनाथ इसमें हमारे क्या है, इसके बताइए, यस सोमनाथ इसके क्या है, हेड है। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ उनहत्तर में इसकी क्या हुई थी, स्थापना। इस सारी चीज़ें आप लोगों को क्या होनी चाहिए, याद होनी चाहिए। विद डिटेल के साथ मैंने पूरा इस क्वेश्चन को कराया है, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आप एक सौ दो बताइए। सिंचाई के लिए सोलह मील लंबी चोल झील का निर्माण निम्न में से कौन से चोल शासक ने करवाया था? बताइए। एक सौ दो का विथ डिटेल के साथ रहेगा क्वेश्चन, ठीक है। पच्चीस ही होंगे लेकिन डिटेल के साथ। राजेंद्र, राजेंद्र प्रथम ने करवाया था। कौन कराया था? जो हमारी सबसे लंबी चोल झील का निर्माण किसने करा था? राजेंद्र प्रथम ने। इस चीज़ को आप लोग याद रखें। गंगा घाटी के अभियान की सफलता के उपलक्ष्य में गंगई कोंड की उपाधि भी इसने धारण की। किसकी, कौन सी उपाधि धारण की थी इसने? गंगई कोंड, गंगई कोंड की क्या की थी, उपाधि धारण की थी, ठीक है। ये भी सारी चीज़ें आप लोगों को याद होनी चाहिए, ठीक है, याद रहेगी ना। चलिए चलते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर आप लोग बता दीजिए एक सौ तीन का। पहला कठपुतली मुगल सम्राट कौन था? यानी कि पहला जो है कठपुतली मुगल सम्राट कौन था? तो हमारा था बहादुर शाह प्रथम। कौन था? बहादुर शाह प्रथम। या क्या था, एक कठपुतली क्या था, शासक था, ठीक है। क्या था, एक कठपुतली शासक था, ठीक है। यह कब बना था? जुल्फिकार, जुल्फिकार खां नामक सामंत की सहायता से जहांदार शाह ने सत्रह सौ कब किया था, सत्रह सौ, सत्रह सौ बारह से सत्रह सौ तिहत्तर में क्या किया था, क्या जहांदार था, ठीक है। ये हमसे क्या पूछा है, इसके बाद बना था ये जहांदार, तो हमारा ये पार्ट इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर। कब बना था? सत्रह सौ बारह, सत्रह सौ तिहत्तर के बाद। वास्तव में जुल्फिकार खां के हाथों में, जो जुल्फिकार खां था उसके हाथों में शासन था, लेकिन ये क्या था, एक कठपुतली का था। जहांदार शाह क्या था, एक कठपुतली था। इस चीज़ को आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। कमजोर, एक कमजोर शासक या पतित शहजादा भी था, ठीक है। नेक्स्ट चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आप लोग 104 बताइए। मुगल काल में पुलिस बल के मुखिया को क्या कहा जाता था बताइए। मुगल काल में पुलिस बल के मुखिया को क्या कहा जाता था, ये चीज़ आप लोग बता दीजिए। मुगल काल में पुलिस बल के मुखिया को क्या कहा जाता था, 104 का जल्दी बताइए। तो एक साल मुगल काल में जो है, जो पुलिस था उसे क्या कहा जाता था, कोतवाल कहा जाता था। क्या कहा जाता था, जो मुखिया था उसे कोतवाल कहा जाता था। ये सारी चीज़ें आप लोगों को, प्रशासन का क्या होता था, सर्वोच्च अधिकारी होता था। सूबेदार क्या होता था, सूबेदार जो होता था वो सूबेदार सूबे के प्रांत का प्रशासन का जो कि सर्वोच्च अधिकारी होता था, ठीक है। क्या होता था, सर्वोच्च अधिकारी होता था। ये सारी चीज़। फौजदार, फौजदार क्या होता है, सरकार जो प्रशासनिक इकाई होता था उसका प्रमुख अधिकारी क्या कहलाता था, फौजदार कहलाता था, ठीक है, याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट बताइए, क्वेश्चन नंबर 105 बताइए, इनमें से कौन सा विकल्प सही ढंग से मेल नहीं खाता है। एक सौ तेरह सौ तैंतीस में इब्न बतूता भारत पहुंचा, 1506 में गुरु नानक देव का जन्म, 1290 में मार्को पोलो ने भारत का दौरा किया, चौदह सौ अट्ठानवे में वास्को डिगामा कालीकट पर आया। बिल्कुल ये तो सही है, चौदह सौ अट्ठानवे में। और बताइए कौन सा इसमें गलत पूछा है, तो इनका जन्म जो है, गुरु नानक जी का जन्म जो है चौदह सौ उनहत्तर में हुआ था। कब हुआ था, चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। ये चीज़ आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। यही हमारा क्या गलत है, तो ऑप्शन के हिसाब से हमारा ये सही। Ibn Battuta M B T Muhammad bin Tughlaq के समय आया था, एम बी टी जिसको बोलते हैं मोहम्मद बिन तुगलक के समय क्या आया था, आया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बताइए, काकोरी कांड, जो हमारा काकोरी षड्यंत्र किस केस, किस केस के किस वर्ष में हुआ था बताइए। काकोरी कांड जो था हमारा हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, जिसे बोलते हैं एच आर एस बोलते हैं, ठीक है, एच आर एस, जिसकी स्थापना कब हुई थी, नौ अगस्त, एच आर एस की नौ अगस्त, नौ अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस को इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। और H so H S R S जो था उसकी स्थापना कब हुई थी बताइए, इसकी स्थापना कब, सोशलिस्ट शब्द जब जुड़ा था इसमें जो, तो कब इसकी स्थापना हुई थी, इसकी स्थापना 1928 में हुई थी, ठीक है। तो उसी समय हमारी क्या होती, ट्रेन डकैती, एट डाउन जो निम्न काकोरी कांड जिसको बोलता है, एट डाउन ट्रेन को जो सहारनपुर से लखनऊ जा रही थी, उसी के क्रांतिकारियों द्वारा क्या कर लिया गया था, लूट लिया गया था, जिसमें हमारे राम प्रसाद बिस्मिल जी थे, अशफाकुल्ला खां था, रोशन लाल जी थे और राजेंद्र लाहिड़ी को क्या कर दी गई थी, फांसी दे दी गई थी, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप लोगों को याद रख, और इसका नाम चेंज कर दिया गया, काकोरी षड्यंत्र का नाम काकोरी एक्शन कर दिया गया। क्या कर दिया गया, काकोरी एक्शन कर दिया गया, ठीक है। ये करंट से भी रिलेटेड एक क्वेश्चन है, तो उन्नीस बी पार्ट हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन आप लोग 107 बताइए।
107 क्या कह रहा है कि गदर आंदोलन के नेता कौन थे? गदर आंदोलन जो हो रहा था हमारा, उसके नेता कौन थे? हरदयाल जी थे, मैडम कामा जी थी, भगत सिंह थे या श्याम जी कृष्ण वर्मा थे? बताइए 107 का तो कौन थे, बताइए जल्दी आप लोग। 107 का क्या हो जाएगा? तो इसके अध्यक्ष, इसके संस्थापक अध्यक्ष जो थे वो सोहन लाल भाखना जी थे। कौन थे? सोहन। इसके संस्थापक जो थे वो कौन थे? इसके संस्थापक अध्यक्ष सोहन सिंह भाखना जी थे, लेकिन आंदोलन के जो नेता थे जो है वो हरदयाल जी थे। कौन थे? डॉक्टर हरदयाल जी थे। ये चीज़ आप लोगों को याद होनी चाहिए, ठीक है। गदर पार्टी की इन्होंने स्थापना भी की थी, ठीक। चलिए नेक्स्ट बताइए क्वेश्चन नंबर 108, महात्मा गांधी के सत्याग्रह सभा की स्थापना में की गई थी। बताइए सत्याग्रह सभा की स्थापना कब की गई थी? तो महात्मा गांधी द्वारा चौबीस, चौबीस फरवरी, चौबीस फरवरी 1919 को सत्याग्रह की क्या की गई थी? स्थापना की गई। सत्याग्रह लीग की स्थापना की गई थी, ठीक है। सत्याग्रह लीग की स्थापना की गई थी। तो हमारा सी पार्ट क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। गांधी जी इसके अध्यक्ष तथा बीजी हनीमैन इसके क्या थे? उपाध्यक्ष थे, ठीक है। रोलेक्ट एक्ट एवं काला कानून के विरोध में इसकी क्या की गई थी? स्थापना की गई थी, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 109 बताइए। स्वतंत्र भारत में उत्तर प्रदेश राज्य के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? जो उत्तर प्रदेश की विधानसभा थी उसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे बताइए। तो उसके जो प्रथम अध्यक्ष थे उत्तर प्रदेश विधानसभा के वो थे हमारे पुरुषोत्तम दास टंडन जी। कौन थे? Purushottam Das Tandon ji. First answer right answer, ठीक है। इस पद पर जो है वो कब इकतीस जुलाई, इकतीस जुलाई उन्नीस सौ कब बने थे? इकतीस जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस को बने बैठे थे, ठीक है। इकतीस जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस को। और कब तक थे? दस अगस्त, दस अगस्त और कब तक थे? 1950 तक क्या थे? इस पे आसीन थे, ठीक है। क्या थे? इस पर आसीन थे। वर्तमान में कौन है? वर्तमान में विधानसभा के कौन है बताइए? तो सतीश महाना जी हैं। वर्तमान कौन है? सतीश महाना जी हैं, जो कानपुर सीट से क्या है? विधायक हैं। कानपुर से क्या है? विधायक हैं। ये सारी चीज़ें आप लोगों को याद होना चाहिए। इस समय, इस समय बताइए कौन है? तो इस समय सीएम कौन है? तो योगी जी हैं, ठीक है, वो तो पता ही है। और इस राज्यपाल कौन है? राज्यपाल कौन है यूपी के? बताइए, आनंदीबेन पटेल जी हैं, ठीक है। सारी चीज़ें आप लोगों को याद होनी चाहिए, आनंदीबेन पटेल जी हैं। आइए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 110 बताइए आप लोग। पंचायती राज व्यवस्था के तहत ग्राम सभा के अध्यक्ष सदस्य कौन है? जो पंचायती राज व्यवस्था के तहत ग्राम सभा के अध्यक्ष सदस्य कौन है बताइए। जो पंचायती क्षेत्र में मतदाता के रूप में जो पंजीकृत सभी वयस्क सदस्य क्या होते हैं? पंचायती राज व्यवस्था के तहत जो ग्राम सभा के क्या होते हैं? सदस्य होते हैं, जिनका नाम जो मतलब जो वोटर लिस्ट होती है उसमें पंजीकृत होता है वही हमारे क्या होते हैं? सदस्य होते हैं। तो क्या हो जाएगा? सी पार्ट हमारा क्या आ जाएगा? राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये जो हमारा पंचायती राज व्यवस्था है किस अनुसूची में है? तो अनुसूची हमारी कौन सी है? तो अनुसूची हमारी कौन सी? ग्यारहवीं है, ठीक है। इसमें कितने टोटल विषय हैं? तो टोटल उनतीस विषय हैं। कितने विषय हैं? ग्यारहवीं अनुसूची है। कितने विषय हैं टोटल? उनतीस हैं। बलवंत राय मेहता के तहत जो है कितनी त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था त्रिस्तरीय है, ठीक है, त्रिस्तरीय है।
ये भी सारी चीज़ आप लोगों को क्या होनी चाहिए, याद होनी चाहिए। आइए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 111 बताइए। 111 क्या कह रहा है, ग्राम सभा में निम्नलिखित में से कौन शामिल है? बताइए, ग्राम सभा में निम्नलिखित में से कौन शामिल है? बताइए, ग्राम सभा में कौन शामिल है? तो अनुच्छेद आर्टिकल, आर्टिकल दो सौ तिरालीस के ख के तहत जो हमारी पंचायती राज की व्यवस्था के बारे में बताया गया और ख में हमारा क्या है, कौन इसमें क्या है शामिल है, इसको बताया। इसके अंदर ग्राम सभा के सभी वयस्क जिनके नाम गांव में विशेष पंचायत के लिए मतदाता सूची के तहत क्या है दर्ज हैं, ठीक है, मतदाता सूची में क्या है दर्ज हैं, उन्हें क्या कहते हैं, वे क्या हैं इसमें शामिल हैं, ठीक है, ग्राम सभा के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट बताइए क्वेश्चन नंबर 112, तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन, तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में हुआ जो है और लागू उन्नीस सौ तिरानवे में होता है, ठीक है, लागू कब होता है उन्नीस सौ तिरानवे में, ठीक है। किससे संबंधित है? पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है। किससे? राज्य पंचायती राज व्यवस्था से, याद रहेगा ना, किससे? पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है, ठीक है। ग्यारहवीं अनुसूची में इसका वर्णन है। टोटल इसमें विषय कितने हैं तो ट्वेंटी नाइन विषय हैं, ये भी चीज़ याद रखिएगा। नागौर जिला हमारा प्रथम क्या था, राजस्थान का नागौर जिला जो प्रथम पंचायती राज व्यवस्था बना था, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन एक सौ तेरह बताइए, सिंचाई के निम्नलिखित तरीकों में से किसे हम ट्रिकल सिंचाई के रूप में जाना जाता है? ट्रिकल, ट्रिकल सिंचाई के रूप में। ड्रिप सिंचाई जो होती है हमारी एक नवीनतम तकनीकी है, जो ड्रिप सिंचाई को क्या है एक नवीनतम, इस सिंचाई को हम तकनीक को ट्रिकल, ट्रिकल यही ड्रिप सिंचाई को हम लोग क्या कहते हैं ट्रिकल सिंचाई के नाम से भी जाना जाता है। जो हमारे क्या है कृषि से संबंधित हमारे क्वेश्चन स्टार्ट हो गए आना, ठीक है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं ट्रिकल। इसके द्वारा क्या बूंद बूंद करके जल क्या पहुंचाया जाता है पौधों की जड़ों तक, ठीक है, नोजल लगा करके, ठीक है। नेक्स्ट बताइए अगला क्वेश्चन एक सौ चौदह, लहरदार भूमि और रेतीली मिट्टी की सिंचाई के लिए उपयुक्त विधि है। लहरदार जो होती है तो इसके लिए स्प्रिंकलर है, कौन सी स्प्रिंकलर है, ठीक है, जिसको हम लोग क्या फव्वारा विधि बोलते हैं, स्प्रिंकलर या फव्वारा विधि बोलते हैं, ठीक है। लहरदार, लहरदार भूमि या रेतीली भूमि के लिए जो हम लोग इसका प्रयोग करते हैं। जल संरक्षण एवं फसलों की उत्पादकता के हिसाब से सिंचाई की यह विधि बहुत क्या है उपयोगी मानी जाती है, ठीक है, उपयोगी मानी जाती है। आइए चलते हैं नेक्स्ट एक सौ पंद्रह का बताइए, खेती का वह रूप जिसमें किसान और किसान के परिवार के निर्वाह के लिए लगभग सभी फसलों को क्या किया जाता है उगाया जाता है या पशुपालन किए जाते हैं, उसे पारंपरिक रूप से किस नाम से जाना जाता है? जीविका कृषि, कोटा खेती, मिनिमलिज्म खेती या संस्थागत खेती? बताइए एक सौ पंद्रह का बताइए क्या कहा जाता है? तो उसे हम जीविका कृषि के रूप में जानते हैं। क्या जानते हैं? जीविका कृषि के रूप में जानते हैं। नेक्स्ट बताइए एक सौ सोलह, शुष्क हवा सांटा अना कहाँ बहती है? शुष्क हवा एक, एक सांटा, सांटा अना क्या है? एक शुष्क हवा है, कहाँ पे बहती है? साइबेरिया में, अर्जेंटीना में, स्विट्जरलैंड में या कैलिफोर्निया में? सांटा, सांटा अना जो दक्षिण कैलिफोर्निया यूएसए में बहती है, ठीक है, दक्षिण कैलिफोर्निया यूएसए में क्या करती है बहती है। चलिए नेक्स्ट बताइए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्रह, एक सौ सत्रह अट्ठारह दोनों बताइए।
अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ पे? तो हमारा अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान अनुसंधान संस्थान हमारा फिलीपींस मनीला में स्थित है। इसकी स्थापना 1960 में हुई थी, ठीक है, स्थापना 1960 में हुई थी, ठीक है। सबसे पुराना अनुसंधान केंद्र है, इस चीज़ को भी आप लोग क्या करेंगे, याद रखेंगे। सबसे पुराना क्या है, अनुसंधान संस्थान है, ठीक। चलिए नेक्स्ट बताइए अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन इसका जो एक क्षेत्रीय कार्यालय खोला गया है, क्षेत्रीय कार्यालय या क्षेत्रीय केंद्र वाराणसी में खोला गया है। कहाँ पे? वाराणसी में, ठीक है, वाराणसी, उत्तर प्रदेश के वाराणसी में इसका एक क्षेत्रीय कार्यालय भी खोला गया। नेक्स्ट बताइए पटाखा किस देश की मुद्रा है? पटाखा तो ये मकाऊ की मुद्रा है। कहाँ की है? मकाऊ का। सी पार्ट हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। मकाऊ, मकाऊ का क्या है, एक मुद्रा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आप लोग बताइए 119। भारत का बैंकिंग लोकपाल के बारे में कौन सा कथन सही है? बैंकिंग लोकपाल के बारे में कौन सा कथन सही है? बैंकिंग लोकपाल योजना बैंक दर द्वारा दी जा रही कतिपय सेवाओं से संबंधित बैंक ग्राहकों की शिकायत से समाधान एवं कार्रवाई करती है, ठीक है। ये हमारा क्या हो जाएगा, क्या शिकायतों का क्या करती है, समाधान करती है। तो हमारा ए पार्ट क्या आ जाएगा, राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है, समाधान, ठीक। तो ए पार्ट हमारा क्या आ जाएगा, राइट आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट बताइए 120, निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत में जनसंख्या का घनत्व तो सबसे कम है? बताइए जनसंख्या घनत्व तो सबसे कम कहाँ पे है? मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम या अरुणाचल प्रदेश। तो सबसे कम हमारा कहाँ पे है? तो अरुणाचल प्रदेश में। कितने? सत्रह व्यक्ति प्रति किलोमीटर हैं, ठीक है। सत्रह व्यक्ति क्या है, प्रति वर्ग किलोमीटर हैं, सत्रह व्यक्ति, ठीक है, ये सबसे कम है, ठीक है। दूसरा स्थान किसका है? मिजोरम का है। मिजोरम में कितने हैं? मिजोरम दूसरे स्थान पे कितने यहाँ पे? बावन, बावन व्यक्ति क्या है प्रति किलो वर्ग मीटर में है, ठीक है, याद रहेगा ना। फिर कौन है? नागालैंड का 119 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व तो किसका है? तो बिहार का है, ठीक है, किसका है? बिहार का है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आप लोग 121 बताइए, क्या कर रहा है? संयुक्त राज्य अमेरिका दुनिया का सबसे बड़ा जीडीपी मतलब सकल देशी उत्पाद वाला देश है। कौन सा देश वैश्विक जीडीपी रैंकिंग में दूसरे स्थान पर आता है? बताइए 121 का कौन आता है? तो हमारा क्या आ जाएगा बताइए, कौन सा है, जल्दी बताइए आप लोग। क्या है दूसरे, क्या पूछा है, दूसरे स्थान पर कौन है? तो हमारा क्या है, चाइना है। दूसरे स्थान पे क्या है हमारा, चाइना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए 122 का, ललित कला अकादमी उत्तर प्रदेश के कलाकारों को छात्रवृत्ति से पुरस्कृत करती है, इनमें से कौन सा विषय क्षेत्र नहीं है जिनमें इन छात्रवृत्तियों को दिया जाता है? किस क्षेत्र में? मूर्ति, सिरेमिक, कला इतिहास या फैशन डिजाइनिंग, किसमें नहीं दिया जाता है? तो मूर्तिकला, सिरेमिक व इतिहास छात्रवृत्ति प्रदान की जाती है। इसकी स्थापना लखनऊ में उन्नीस सौ तिरासी में की गई थी, ठीक है। कब की गई थी? उन्नीस सौ तिरासी में इसकी क्या की गई थी, स्थापना की गई थी। मूर्तिकला में दी जाती है, ठीक, सिरेमिक में और कला इतिहास में दी जाती है, तो किसी में फैशन डिजाइन में नहीं दी जाती, ठीक है। डी पार्ट हमारा क्या आ जाएगा, राइट आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट बताइए, ये आज के हमारे जो है लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, लास्ट क्वेश्चन। चलिए बता दीजिए तीनों 123, 124, 125 बताइए। निम्नलिखित में से बाघों के संरक्षण से संबंधित कौन सा स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित है? सरिस्का, सरिस्का तो बिल्कुल नहीं है, ठीक है। जिम कार्बेट बिल्कुल नहीं है। पन्ना नहीं, अमनगढ़ है हमारा, कौन सा? अमनगढ़ है, ठीक है। टाइगर रिजर्व उत्तर प्रदेश में बिजनौर जिले के अमन अमनगढ़ में अवस्थित है। टाइगर रिजर्व की स्थापना प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत की जाती है, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन 124 बताइए। उत्तर प्रदेश में कौन सी जनजाति दीपावली को शोक के रूप में मनाती थी? हमारी कौन सी? थारू जनजातियां जो दीपावली को शोक के रूप में मनाती हैं। उत्तर प्रदेश में वह कौन सा एकमात्र क्षेत्र है जहां तांबा पाया जाता है? बांदा, ललितपुर, मिर्जा मिर्जापुर या बुलंदशहर, बताइए कौन सा है? तो ललितपुर जिले के सोनराई में हमारा तांबा, ललितपुर के सोनराई में हमारा क्या करता है? तांबा उत्पादन करने में उत्तर प्रदेश का प्रथम और अग्रणी राज्य है, ठीक है। इसके बाद क्रम से सबसे ज़्यादा कहाँ पे है? तो राजस्थान में। तांबा सबसे ज़्यादा भंडारण कहाँ होता है? राजस्थान में। उसके बाद कौन सा? मध्य प्रदेश, उसके बाद झारखंड है, ठीक है। तो आज का वीडियो हम लोग सिर्फ 25 क्वेश्चन को देखें विद डिटेल के साथ। जो अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। आज आप लोगों को वीडियो नहीं मिल पाई है, एक ही वीडियो जाएगी, ठीक है, क्योंकि मैं अभी सफ़र करके आ रहा हूँ बहुत दूर से जो है। तो कल से आप लोगों को कंटिन्यू क्लास सुबह Hindi, ठीक है, सुबह Hindi आप लोगों को देखने को मिलेगी। फिर उसके बाद जो है सीडीपी की आपको क्लास मिलेगी, ठीक है, सीटेट के लिए। फिर आप लोगों को जीके जीएस की, जीके और जीएस की जो SSC GD सभी एग्जाम के लिए क्या होगी, इंपॉर्टेंट होगी, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय हिंद, जय भारत।